पैसा लिया पैसा बैद करते हैं तूने पैसा बैद करते हैं नमस्कर दोस्तों दर्बंगार उसमें आपका स्वागत है घोगर्ड या स्टेशन पर तोड़ फोड़ शुरू हो चुकी है जहां दोस्तों जिनोंने अतिकर्मन करकबजा कर लिया था जो दुकानदार आज उनके लिए शामत आई और पुलिस और रेलवे के अधिकारियों ने मिल करके यहां पर अतिकर्मन हटाने का काम सुबह से ही शुरू कर दिया देखे किस तरह से क्रेन की मदद से जो है वो अवैद निर्मान को गिराया जा रहा है तोड़ा जा रहा हो पूरा पुलिस प्रशासन पूरा महकमा यहां एकठा हो गया था आपको बता दे कि दो दिन पहले ही सुचित कर दिया गया था तमाम दुकानदारों को अवैद अतिकर्मन कारियों को कि आज के दिन यानि 30 तारिक को अवैद निर्मान कारे को ध्वस्त किया जाएगा दस बजे तक वो हटा ले जो भी हटाना है और जो नहीं हटा पाए वो उन्हें क्रेन के ज राइड में भी तो दोनों तरफ जो है वो जो भी अतिकर्मन था खास करके जो अंडर पास है वहाँ पर जो अतिकर्मन था उसे इस तरह से बुल्डोज किया गया हटाया गया तोड़ फोड़ किया गया और लगातार यहां पर गहमा गहमी तेज रही और लोग जो है वो हैं रहसािए क्शक करें करें तार्ट लिए लगातार यहां पर लगातार पनी जमीन को खाली करवा है और इस तरीकर से पूरे दिन गहौा गहौमी घोगाडिया के दोनों साइड में रही स्थानीольз कमा proposal आकर लगातार मॉनिटिंग करता रहा हाला कि यहां पर उन्हें बल प्रयोग जो है करने की नौबत नहीं आई और आराम से होता रहा हाला कि कुछ छिटपूट विरोध हुआ लोगों का लेकिन कुल मिला करके शांति पुन तरीके से यह अतिकर्मन को हटाए गया और पूरे दिन य यह वीडियो हमें बिर्जु ठाकुर जो हमारे सेयोगी वहां पर हैं उन्होंने हमें वीडियो भेजते रहे और हमें बताते रहे कि किस तरह से वहां पर अतिकर्मन हटाओ अभियान चल रहा है और यहां पर प्रयाप्त संख्याबल थी पुलिस वालों की और यह देखिए यहां स्टेशन के पास से जब दिखाई देता है तो यह बीच में पानी का एक जील जिनुमा जो इलाका है उसके बाद यह रास्ता है और रास्ते के दोनों तरफ यह रेलवे की जमीन है दोनों तरफ जो है अवायद निर्मान किया गया था खास करके यहां पर जलपान, चा कह दिया गया था कि इसो हटाईए, इसको तोडा जाएगा और तीस तारिक से तो आज नियत समय से ही यहां पर सब पहुँच गए थे और देखे किस तरह से यहां तोड़ फोड मचाई गई, तोडा गया अवायद निर्मान को और लगातार यहां पर अवायद निर्मान को तोड़ा जा रहा है और इसमें जो है वो तमाम प्रशाशनिक अधिकारी और रेलवे के बड़े अधिकारी इसमें सम्मिलित थे यह पूरे ज्ञाइंट चलाया गया और इस तरीके से यहाँ पर जो है वो खाली खराया गया आपको बता दें कि यहां खाली कराना इसलिए भी जरूरी है कि बहुत जल यहां पर रेल परिचालन शुरू होने की पूरी संभावना है और लगातार सर्कुलेटिंग एरिया या अंडर पास सडक यह सब जो भी कबजे में हैं इसको साफ सफाई किया जा रहा है ताकि आने व बर्षों से यहां पर रेल परिचालन नहीं हुआ था इस वजह से यहां पर अवैद अतिकर्मन कारियों ने यहां पर कबजा कर लिया था और यहां पर लगातार दुकाने बना करके यहां पर उनका एक तरह से कारोबार चल रहा था वो हमेशा से निशाने पर ही था क्योंकि यह जो स्थाई तोड से जुगियां बनाई गई थी दुकाने बनाई गई थी और इस वज़े से यह हमेशा टार्गेट पर था लेकिन कोई समय नियत नहीं था लेकिन आखिर वो दिन आ गया जब रेलवे को लगा कि अब यह पूरे इलाके को पूरे परिसर को अतिकरमन हटा देना चाहिए क्योंकि आने वाले कही महीन आने वाले महीनों में यहां से रेल परिचालन आरंब होगा तो जब आवागमन होगा तो उस समय दिक्कत आ सकती और खास करके जब CRS का यहां पर निरिक्षन होगा तो उस दर्मियान भी यह सब चीज़ें देखी जाएंगी कि य पास से पानी की निकासी ठीक से हो पा रही है या नहीं हो पा रही है आस पास लोग किस तरह से रह रहे हैं और जमीन को रेलवे की जो जमीन है वो खाली कराई गई है या नहीं इन तमाम विशों पर जांच होगी देखा जाएगा निरिक्षन होगा और उस समय अधिकारी ज चिटपुट घटनाओं को छोड़ने लोगों की नाराजगी थी कि भाई उनसे अवायद वसूली करके उन्हें वहाँ पर दुकाने लगवाई गई उनसे पैसा लिया जा रहा था ये आरोप लगा अलाकि जो भी आरोप लगा लेकिन ये अवायद कबजा तो अवायद कबजा ही होता है रेलवे की जमीन थी रेलवे की जमीन कभी भी खाली कराई जा सकती थी इसलिए वो समय आ गया जब रेलवे ने अपनी जमीन को खाली करा लिया है और पूरी तरीके से दोनों साइड में दोनों गुम्टि की दिशा में दोनों अंडरपास में ये अतिकरमन को खाल शुक्रिया दनवाद जैहिंद और बिर्जु ठाकूर का भी बहुत बहुत शुक्रिया